ओम नमश्यवाई हर हर महादेव सोमार की दिन करें यतीन सरल उपाए जिससे भोलेनाद परसन होकर अपना आशिरवाद बनाए रखे नमबर एक यदि किसी वैक्ति के जीवन में कुछ ठीक नहीं चल रहा है और आए दिन परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है तो सोमार की दिन शिव मंदिर में जाकर रुद्राक्स दान करना चाहिए जोति सास्तर के नुसार यहे उपाए करने से शुक शान्ती आती है और वैवाई की जीवन में खुशाली बनी रहती है यहे उपाए धन्सम्बंदी शमश्याव को भी दूर करता है नमबर दो जोति सास्तर के नुसार सोमार के दिन सफेद वस्तों का दान करना बहुत इसु माना जाता है इस दिन जरूरतमंद वैक्तियों को सफेद चीजे जैसे की चावल, दही, दूद या दूद से बनी चीजे दान करनी चाहिए एसा करने से भोले नात परसन होकर अपनी किर्पा बर्षाते हैं नमबर तीन सोमार के दिन भगवान सिव की पूजा करते समय ओम नमश्यवाय का जाव करना चाहिए कहते हैं कि इस मंतर में बहुत ताकत है और यह वैक्ति के जीवन में हार इस सभी भादाव को नश्ट करता है इस मंतर का जाव करने से भाग्य चमकता है और धनलाव के नए रास्ते खुलते हैं इसलिए भगवान की पूजा करते समय ओम नमश्यवाय का मंतर जरूर बोले इसके अलावा अगर आप भगवान सीव की करपा पाना चाते हैं तो उन्हें परसन करने के लिए सोमार के दिन वरत करें और विदी विदान से भोले नात का पूजन करें भोले नात का जलावी से करते समय उन्हें बेल पत्तर, दतूरा, भांग, दूद, गंगाजल, फूल वफल जरूर अर्पित करें